हाई एवरीवान वेलकम टू राज आईएस आइम अंकित कोशल होफ लिए अपने घर में सब अच्छे होंगे तो गाइस अच्छे रही है थ्यान रिखिए अपना एंड गाइस आज हम डिसक्स करेंगे करेंट फिर के पॉइंट वेव से काफी इंपॉटने टॉपिक आरवी एस अनएक्सपेक्टेड रैपोरेट पोस अब देखी इस सेशन में हम काफी डिटेल में डिसक्स करेंगे रैपोरेट होता क्या है और साथ साथ मोनेटरी पॉलिसी कमीटी क्या होती है लेकिन सेशन स्टार्ट करने से हमेशा की तरह टॉपिक से रिलेटिड कोशन देख लेते हैं तो रैपोरेट के कंटेक्स्ट में तीन स्टेटमेंट हम अरपस गिवन हैं फर्स स्टेटमेंट क्या करती है बॉंड इल्ड और सिंटर बैंक अजस्टा रैपोरेट हिन रिस्पोंस तू इंफलेशन एंड थर् से वीडियो को पोस करकर कैblade आभी बदाने कि कोन सी स्टेटमेंट इहां पर सही है कोन सी स्टेटमेंट गलत अगर इनके समान लोगे आपका गथ को भी जाता है तो लास्ट में को काफ़ी डिटेयल में डिसक्स करेंगी तो वहां पर आपको पता लग जाएगा कि कहां पर आ भान लो we are basic loan ले रहे short term basis पर उसको हम क्या बोलते हैं रहां बोलते हैं यहाँ पर आपने याद रखने कोई भी एक अगर RBI जोरे wider वह लों लए रहे तो उसको हम क्या बोलते हैं report और अगर मानलो कि RDI किसी बैंक से short term पर लोन ले रहे हैं तो उसको क्या बोला जाता है रिवर्स रैपो रेट अब देखे रैपो रेट के कंटेक्स में हमने यह तो समझ लिया कि शॉर्ट टाम बेसिज पर अगर कोई भी बैंक आर्पी से लोन ले तो उसको हम रैपो रेट बोलेंगे लेकिन यहां पर बैंक आरब यां ने कहा है कि आपको हंडर के करोड का बिजनस करना है कि अंध्टीट होगा और किस पर होता है ने डमांद टाइम लायबिल्ट इमांड और टाइम यह जो दो वर्ड हैं इनको आप अच्छे से समझेगा दिके जब हम बैंक में जाते हैं या तो हम लोन लेने के लिए जाते हैं यह हम जो हमारे पैसा होता है उसको डिपोजेट करवाने के लिए जाते हैं तो डिपोजेट दो तरह से होता है एक डिमांड बोजेट और एक टाइम डोजेट डिमांड बोजेट में दो डिपोजेट होते हैं सेविंग अकाउंट कि एडैक्र & प्रेंट कांट अब सेविंग अकाउट में हमें इइंट्रेट मिलते हैं लगबग Lessáng 6 का लिकिन क्रेंट concurrent होता है Music में इन्ट्रेट नहीं मिलता जीरो अधिन इंट्रेट मिलता उसकी बिच बरिशन के और कि इसमें जो transactions होती है वो unlimited होती है मतलब हम कितनी भी ट्रांजेक्शन यहां इसमें कर सकते हैं यह मेंली फॉर्म ही basically current account open करवाती है उसके बाद है time deposit time deposit का एक best example आपने सुना होगा fd fix deposit और उसके बाद bulk deposit और then recurring deposit यह एक तरह से type है इनको हम फिरकर भी discuss करेंगे अभी के लिए रिखिए हमारा जो टॉपिक है वो रैपोरेट है तो हमारा में यहां पर concentration जो है वो रैपोरेट पर यह उना है यह मैं आपको समझाने की पॉइंट वह से बता रहा हूं तो यहां पर बैंक ने एंडिटियल मैनेज करना था 100 क्रोड और बैंक यह मैनेज नहीं कर पाया लगबग यहां पर बैंक ने 90 क्रोड के आसपस मैनेज कर लिया और हर पर बैसे बहुत बहुत हैं तो आपको कंडिशन समझ में आगी कि रैपोरेट किस बहाफ पर बैसिकली हमें देखने को मलता है मतलब जो शॉर्ट टर्म बेसिस पर लोन लिया जाता है किसी भी बैंक के द्वारा और यहां पर गिर भी रखना होता है और यहां पर कंडिशन भी आपको क्लियर होगी होगी अब यहां पर रिवर्स रैपोरेट को अभी के लिए अब स्किप कीजिए और वैसे आपने देखा होगा कि जब कोई भी न्यूस देखते हैं तो हमें यहां पर SLR CRR रैपोरेट रिवर्स रैपोरेट एंड बैंक ग्रेट यह हमें कुछ टूल्स देखने को मिलते हैं जिसके कंटेक्स में हम समझते हैं कि अगर हमारे देश में इंफलेशन चार रहा है तो उसको और यह कंट्रोल करता है या फिर दिफलेशन मतलब मंदी चल रही है तो उसको कैसे यहां पर दूर करता है तो रैपोरेट के कंटेक्स में आपको समझ में आ जाएगा कि जो यहां क्वालिटेटीव टूल्स या क्वांटेटेटीव टूल्स अब मैं यहां पर इसको थोड़ा सा डीप में ले जाओ है तो उसको किस तरह से टेकल करेगा तो वह हमने समझना है अब यहां पर हमने जो फर्स स्टेट्मेंट समझी थी कि रैपोरेट बेसिकली अभी के लिए आर बेने उसको पोस कर लिया लेकिन कुछ महीनों से अगर हम देखे तो कॉंटिनुस ली आर बेरेट जो है उसका इं नहीं बढ़ रहा था या 0.50 के आसपास से इंटरस रेट बढ़ रहा था लेकिन फाइनली 6.5 परसेंट पर आकर इसको आगे आर बीए नहीं बढ़ा रहे हैं और अगर हम कोविड के समय की बात करें तो 4 परसेंट के आसपास था अब यहां पर जो 4 परसेंट हमें कोवीड क ज्यादा देखने को मिला या फिर आप ऐसे खंजो 49 महिनों का डाटा है उसके कंटेक्स में अगर हम समझें हमारे देश में जो इंफलेशन है वो काफी ज्यादा राइस कर चुक है और इंफलेशन आप इसको इस सब्सक्राइब सकते हैं जो मेकसीमा में प्लस और माइनस टू परसेंट हो जाता है तो कोई दिक्कत नी है मतलब अगर मिनिमुम टू परसेंट चला जाएगा तब भी कोई दिक्कत नी है तो यह एक तरह से हम यहाँ पर कंडिशन लगा कर चलते हैं अब एक फिक्स तो नहीं हो सकता ना तो वह वैरियेशन तो यहाँ और माइनस टू परसेंट के अब देखें हमारे देश का जो इंफ्लेशन है वह राइस हो चुक है सिक्स परसेंट से ज्यादा हो चुक है और जैसे कि मैंने आपको बताया अगर पिछले 49 मंत का अगर हम डाटा देखें तो इंफ्लेशन राइस कर रहा है अब इसको टैकल कर समझते हैं तो देखें कोवीड के समय में जो हमारी देश की एकनॉमी है वह काफी डाउन चली थी क्योंकि कंप्लीट लोग डाउन लग गया था और काफी लोगों की यहां पर जॉब भी चली थी तो आर्बी ने मार्किट को फिर से स्टेबल करने के लिए जो इंट्रस्ट नहीं है कोवीड के समय के हम बात करते हैं तो इसको स्टेबल करने के लिए बैंक ने अपने जो रेट्स हैं वो कम कर दी है तो मार्किट यहां पर स्टेबल करने के लिए बैंक कर रहा है और पैसे के फ्लो को बढ़ा रहा है जब पैसे के फ्लो को बढ़ाएगा तो उसके सम उस समय के बाद हमें इंफ्लेशन देखने को मिलेगा और इंडिया में इंफ्लेशन है वो 6% ज्यादा हमें देखने को मतलब 6% से जादा हो चुका है और इसलिए यहां पर जो रेपरेट है उसकी जो वैल्यू है उसको इंक्रीज करना शुरू कर दिया कि मार्केट से जो पैसे का फ्लोव उसको कम करा जाए तो आपको पैसे का फ्लोव कम करा जाता है तो यहां पर देखें जो सकता है और प्लस-टू-वाली जो कंडिशन आपको यहाद रखनी है 49 बंद का अगर हम डाटा देखें तो और जो फूड के प्राइजिस है या उसमें उसके कंडेक्स में अगर हम इंफ्लेशन देखें तो वह अभी के लिए आप हटा दो क्योंकि जो पैट्रोल है वो डिबेंट करता है इंट्रनेशनल मार्केट में उसका क्या प्राइस तरह है और इसी तरह से जो फूड है कि हमा और यहां पर टूल से उनका यूज करता है तो डैप रिंट कि अगर वह वह बढ़ा देगा मतलब से wavelength है वह कम से कम मतलब मार्केट में रहें वह कम से कम करेंगे और वो अगर मार्केट में लऋन कम देंगे तो डेफिनेटली जो बेसीकली पैसे का फ्लो है वो हमें कम देखने को मिलेगा उसके पाद अगर हम बात करें गतों मैं यह जितने पर आपको पताया थे जैसे CRR है SLR है बैंक रेट है रेपो रेट है ओपन मार्किट ऑपरेशन है जितने वी टूल से इनको बेसिकली मोनेटरी पॉलिशी के मेटी की तरह डिसाइड करा जाता है कि कम करना है या ज्यादा करना है और वह किस बहाफ पर डिसाइड करा जाता है कि हमारे देश में इंफ्लेशन चल रहा है और रेपो रेट अभी के लिए यहां पर अंचेंच रखा गया 6.5 परसेंट अब मोनेटरी पॉलिशी कमेटी यह 2016 में वकिंग में आई थी और कौन से परसेंट की रेकमेडेशन से मोनेटरी पॉलिशी कमेटी को बनाया गया था और जीत आर पटेल आपको बता हमारे देश के आर्बे के गवर्नर भी रह चुके हैं अब मोनेटरी पॉलिशीं कमेटी इस पॉण सिफ़ांसिवल फोर फिक्सिंग बेंच्मार्क इंट्रसटेight अब गिंच्मार्क इंट्रसटेट क्या होता है तो आपको देखने को मिलेगा कि बैंक आपको बोलेगा कि हम 0.25 परसेंट तो कम कर पाएंगे लेकिन इससे जादा नहीं कर पाएंगे और यह रीजन क्या होता है कि देखे आर्पे के द्वारा डिसाइड करा जाता है कि बेंचमार्क है इससे आप कम नहीं जा सकते हैं मतलब उसकेस में आप ऐसे समझो कि जिन लोगों ने लोन लिए हुए थे जब रैपोरेट बहुत कम परसेंट पर था तो उनको जो उनकी है उसके कोडिंग ही बेसिकली कंसेडर हुए थी ऐसे समझो इसको और मैं इसी वे में समझाता हूं कि आपने लोन लिए है ठीक है होम लोन समझा और उस समय जो इंट्रस्टेट है वह बहुत कम थे आपने लोन ले लिया अब आपकी यह वह फिक्टीन हाउजंट क्स होगी लेकिन अब इंफ्लेशन को दूर करने के लिए रबिया जो इंट्रस्टेट इशको बढ़ा रहा है अब जैसे जैसे इंट्रस्टेट भा रहे होंगे उनको एक राहत भरी सास देखने को मिली होगी जब से उन्होंने सुनाओ गवा कि रैप और रेट में आप कोई भी फर्दर चेंज नहीं होंगे मतलब यह तरह से अंचेंट रखा गया तो होफिली यहां पर जो बेंचमार्क वाली कंडिशन है वह आपको क्लियर होगी होगी उसके बाद अगर हम बात करें यहां पर कमेटी कॉंप्रवाइस सिक्स मेंबर सिक्स मेंबर होते हैं तीन और तीन गवर्मेंट ऑफ इंडिया के होते हैं और माल लोग कि कोई भी डिसीजन रेपरेट के अंडेक्स में हम समझ लेते हैं आप यहां पर तीन परसंट कह रहे हैं कि रेपरेट को आप इंक्रीज करो मतलब इसका जो परसेंटेज वैलिए उसको इंक्रीज करो इंफलेशन हमने होर कम करने लेकिन तीन परसंट कह रहे हैं कि नहीं इसको हमने यहां पर उ यहाँ पर एक होते हैं आर बेके गवर्णर एक होते हैं डिप्टी गवर्णर एक एक एक्जगुटिव डिरेक्टर और तीन गवर्मेंट ऑफ इंडिया के तरह से यह जो नेम है यह आपने यहाँ पर याद रखने आशिमा गोहिल शुशांग फिडे जयंत आर वर्मा एंड उसके साथ आपने रजीव रंजन जो आर बेके एक्जगुटिव डिरेक्टर है और डिप्टि गवर्णर एमडी पात्रा एंड आर बेके जो गवर्णर है शक्ति कांता दास तो यह जो छे मेंबर है यह आपने इनकी नेम याद रखने हैं और कंडिशन आपको समझ में अश्या का वार चर रहा है तो कहीं ना कहीं जो बेसिकली इंटरनेशनल मार्किट है उसे पर भावित होती है और एक एक ग्लोबली डाउन भी हमें देखने को मिर रहा है तो यह भी एक रीजन है कि जो बेसिकली हमारे देश में जो रैपोरेट है वो कम हुआ था लेकिन काफी ज्यादा एक वर्स्ट कंडिशन में चल रहे हैं यूएस में दो बैंक बंद हो चुके हैं और यूरोपियन यूनिन का हमने एक बैंक डिसकस किया था उसकी भी हालत बहुत ही खराब थी और मैंने आपको काफी डिटेल में बताया था होफ़ली आपको याद आ रहा हो प्लो को कम करना होगा अगर पैसे का फ्लोड जादा हो जाएगा तो उस कंडिशन में ना तो हम इंफलेशन को कंट्रोल कर पाएंगे और नहीं यहां पर ज़्यादा लोन दे रहे हैं और अगर जादा लोन वहां पर N.P. लाइक सिच्वेशन हो जाए नॉन पर्फॉर्मिं है वो है inflation को टैकल करना कि हमें inflation को कंट्रोल करना है किसी भी हद में inflation 6% से जाधा नहीं होना चाहिए लेकिन अभी के लिए जाधा हो चुका है तो इसको हम five point something percent पर लेकर आएंगे तो आरबे ने 2023 और 2024 का जो फाइनिशल यह उसमें यह कंडिशन रखें कि जो हमारा inflation है वो 6% से हम कम करेंगे और रेट सार बिंग हाइट globally उसके पिछे का reason क्या है कि जो basically हमें USA में दो बैंक वोस्ट कंडिशन में देखने को सकते हैं और अगर इससे भी ज़्यादा हम राइस करेंगे तो definitely हमें यहां पर देखने को मिलेगा कि कोई भी पर लोन लेने में इंट्रस्टेट नहीं अगर ज्यादा प्राइस हाइक हो जाएंगे तो obviously यहां पर जो लॉन है वो भी कोई नहीं लेगा तो यहां पर ना तो inflation की वज़े से हम यहां पर ज्यादा इंट्रस्टेट कर दें और उसके बाद कोई भी लोन ही ना ले हैना तब कुछ समय के बाद हमें यहां पर मंदी देखने को मिलेगी तो आर भी हर situation को यहां पर balance करके चलता है तो यहां पर जो हमारी कोशन की जो फर्स टेटमेंट उसको समझ लेते हैं बॉंड इल्ड और सिग्निफेंटली एफेक्टेड बाई रेपोरेट यह स्टेटमेंट सही है अब इसको अच्छे से समझेगा मालों की एक बॉंड है जिसकी फेस वेल्य कि इसकी फेस वेल्यू कितनी है और यहां पर जो रेट ओफ रिटर्न मतलब जो इल्ड बॉंड है डेट ओफृटर्न इस पर है 10 पर सब्सक्राइब तो यहां पर अगर फेस वेल्यू के एकॉर्डिंग्ली 10 परसेंट रेटर्न मिल रहा है तो उसको हम क्या बोलेंगे फीक् लोगों के पास पैसा कम होगा तो यहां पर जो बॉंच क्या हो जाएगी वह बिसिकली यहां पर कि एक करेंगे और अगर माल लोग यहाँ पर रैपो रेट की वैल्यू कम हो जाएगी तो उस केस में क्या होगा जो लोग है वह बॉन्ड पर ज्यादा इन्वेस्ट करेंगे अभी अभी के लिए बॉन्ड पर कितना इंट्रस्ट रेट चल रहा है 10 अब माल लोग यहाँ पर जो कि इन्वेस्ट की बीनिफिट कुतने का वर्रहा था इस कंडिशन में 20 परसेंट का लेगिन इस कंडिशन में अगर हम देखें तो बैनिफिट हमेशा से inversely proportional होगा bond yield के मतलब जब यहां पर यह RBA के त्वारा basically decide करा गया था कि जो रैपोरेट है उसको हम पोस्ट कर रहे हैं और उसको अभी के लिए जादा नहीं कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे यहां पर जो market में player बैठे हैं जो bond की पर्चेज और सेल करते हैं तो उनको यहां पर यह एक्सपेक्टेट था कि बाउंड के रैपोरेट के जो प्राइस हैं वह बढ़ेंगे और डेफिनेटली बॉंड हम जादे जादा पर्चेज कर पाएंगे और उस कंडिशन में उनको काफी जादा लूस हो गया क्योंकि यहां पर यह पॉइंट आपने याद रखना है बॉंड प्राइज इस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल बॉंड इल्ड और इसको आप ऐसे भी समझ सकते हो कि अ यहां पर उमीद थी तो उसने अपने बहुत सारे बॉंड बार्केट में बेच दिए अब उसको यह उमीद थी कि यहां पर रैपो रेट इंक्रीज होगा और जैसी इंक्रीज होगा तो बॉन्ड के प्राइड कर लूँगा कम पैसे में और मिरे को यह प्रॉफिट हो जाए तो यहां मार्किट में जो इस कंडिशन को देखते हुए जो एक बॉंड को लेकर यहां पर ऐसे समलों की परचेसिंग बावर बढ़ गई और जितने भी लोगों परचेस करेंगे और हमारा जो वैल्यू है इंट्रस्ट वह बढ़ जाएगी और उनको लगा कि अभी के लिए इन फ्यूचर यह कम हो सकता है तो उन्होंने फिर से जो अपनी बॉंड है उनको परचेस करना शुरू कर दिया और आपने इसी के कंडेक्स में एक टर्म देखी हो है दो इन इस सब्सक्राइब करने के लिए हैं आपर जो सेन्टर मेंगे वह अठिर करता है सब्सक्राइब करता सब्सक्राइबerd以 Avec अंवेस्ट ऑप इनवेक्टेक्स सब्सक्राइब एंकिरिश था बंक चोड़ स्व Sums 2 एंट लिए इंवेस्सक्त जो थर्ड स्टेटमेंट है ये भी काफी मतलब आपको होफली क्लियर होगी होगी तो तीनों स्टेटमेंट आपको यहां पर सही है तो ऑप्शन डी बिलकुल सही हो जाएगा तो आज के सेशन में जितने ही पॉइंट्स हमने कवर किये होफली आपको समझ में आगे होंगे इन झाल